हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है Online study series पर। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे निबंध लिखने का सबसे सही तरीका क्या है, ठीक है। और आज का जो निबंध होने होने वाला है वो होने वाला है प्रदूषण की समस्या और समाधान पर। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कैसे लिखना है ताकि हमारा नंबर एक भी न कटे और सही से हमारा निबंध लिख भी जाए। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए प्रश्नोत्तर संख्या सबसे पहले लिखेंगे, प्रश्नोत्तर संख्या जैसे कि ग्यारह में अगर दिया होगा तो ग्यारह या दस में दिया है तो दस, ठीक है। उसके बाद हेडिंग डालेंगे प्रदूषण की समस्या और समाधान। ये एक आपका मुख्य हेडिंग है जो निबंध का शीर्षक रहेगा, ठीक ना, प्रदूषण की समस्या और समाधान। उसके बाद आप हेडिंग डालेंगे रूपरेखा। रूपरेखा मतलब क्या होता है कि निबंध के बारे में आप किन किन टॉपिक पर लिखना चाहते हैं उसको रूपरेखा कहते हैं। सबसे पहले आप प्रस्तावना, उसके बाद दूसरा हेडिंग बनाएंगे प्रदूषण का अर्थ, प्रदूषण के प्रकार, प्रदूषण की समस्या तथा इससे हान्या समस्या समस्या का समाधान, और छठा रहेगा आपका उपसंहार। तो ध्यान देना है यहाँ सबसे पहले ये रूपरेखा में सबसे जो शुरुआती पॉइंट होता है प्रस्तावना से और लास्ट होता है उपसंहार से, और जैसे हेडिंग दागे हैं उसके क्रमबद्ध तरीके से ही लिखेंगे। तो देखिए सबसे पहला हेडिंग है प्रस्तावना। प्रस्तावना मतलब प्रस्तुत करेंगे अपने शब्दों को ताकि आपका क्या है निबंध लिखना चालू हो जाए। तो देखिए प्रस्तावना में लिखेंगे कि आज का मानव औद्योगिकरण के जंजाल में फंसकर स्वयं भी मशीन का एक ऐसा निर्जीव पुर्जा बनकर रह गया है। मतलब कहा गया है कि आज का जो मानव है सबसे विशेष कहाँ फंसा हुआ है तो औद्योगिकरण पे, ठीक है। औद्योगिकरण के जंजाल में फंसकर स्वयं भी मनी मशीन का एक ऐसा निर्जीव पुर्जा बनकर रह गया है कि वह अपने पर्यावरण की शुद्धता का भी ध्यान न रख सका। मतलब कि सबसे पहले ये हम लिख देंगे। उसके आगे लिखेंगे कि अब एक और नई समस्या उत्पन्न हो गई है, वह है प्रदूषण की समस्या। हमारा क्या है सबसे जो नई समस्या उत्पन्न हुई है प्रदूषण की समस्या है। इस समय हमारे समकक्ष सबसे बड़ी चुनौती पर्यावरण को बचाने की है। मतलब कि हम जिस परिवेश में रहते हैं वो हमारा परिवेश क्या हो, शुद्ध रहे, अच्छा रहे, ताकि हमारा जीवन क्या है सुचारू रूप से चलता रहे। उसको उसको आ, मतलब प्रदूषण से बचाने की है। क्योंकि हवा क्योंकि हवा, पानी, जंगल, मिट्टी आदि सब कुछ प्रदूषित हो चुका है।
प्रदूषित हो चुका है। तो यहाँ तक तो ये हो जाएगा प्रस्तावना, आप ऐसे लिख देंगे। उसके बाद दूसरा हेडिंग लगाएंगे प्रदूषण का अर्थ। आप समझाएंगे कि प्रदूषण है क्या, मतलब जिस पर निबंध लिख रहे हैं उसका सेंस क्या है। तो देखिए, प्रदू-, संतुलित वातावरण में ही जीवन का विकास संभव है, यानी कि संतुलित वातावरण नहीं रहेगा तो हम लोगों का जो जीवन है वो नरक जैसा हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारी बीमारियां भी फैलने लगेगी। जब वातावरण में कुछ हानिकारक घटक आ जाते हैं तो वे वातावरण का संतुलन बिगाड़ कर उसको दूषित कर देते हैं। मतलब कहने का अर्थ है कि मान लीजिए कि अनेक प्रकार के कीटाणु है जो गंदगी के चलते क्या है, फैलते रहते हैं और संतुलन बिगाड़ देते हैं। जैसे कि आपके रहन सहन पर भी प्रभाव पड़ता है, अनेक प्रकार का बीमारियां हम लोगों में क्या होने लगती है, फैलने लगती है। यह गंदा वातावरण जीवधारियों के लिए अनेक प्रकार से हानिकारक होता है। जीवधारी मतलब कि जिसमें जीवन हो उसके लिए क्या होता है, हानिकारक होता है। इस प्रकार वातावरण, वातावरण यहाँ ठीक है, थोड़ा सा बाई मिस्टेक लिखा गया, वातावरण को दूषित हो जाने को ही प्रदूषण कहते हैं। मतलब कि वातावरण यदि प्रदूषित हो गया तो उसको क्या कहेंगे, प्रदूषण कहेंगे। अब अगला हेडिंग लगाएंगे प्रदूषण के प्रकार, मतलब कि प्रदूषण कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए, प्रदूषण निम्नलिखित प्रकार के होते हैं, जैसे कि वायु प्रदूषण हो गया, तो वायु प्रदूषण जब हो जाएगा तो हमारी श्वसन संबंधी गतिविधियां में क्या होने लगेगी, अवरोध होने लगेगी। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा यदि बढ़ जाए, ऑक्सीजन लेवल कम होने लगे, तो हम लोगों का क्या होने लगेगा, सांस लेने में कठिनाइयाँ आने लगेगी। जल प्रदूषण, यदि जल दूषित हो जाए तो हमें अंदर जो हम जल मतलब ग्रहण करते हैं उसमें से अनेक प्रकार की बीमारियां हमको होने लगेगा, डाइजेशन सिस्टम भी दिक्कत करेगा। उसके बाद है ध्वनि प्रदूषण। ध्वनि प्रदूषण जो है, ध्वनि प्रदूषण जैसे लाउड स्पीकर बनने लगेगा ये सब, तो उससे मतलब बहुत सारी गतिविधियां होती है, जैसे कि हर जगह कोलाहल सुनाई देता है। रेडियोधर्मी प्रदूषण और रासायनिक प्रदूषण, जैसे अनेक प्रकार के कीटनाशकों का हम लोग प्रयोग करते हैं। कीटनाशकों का भी प्रयोग अपने अत्यधिक लेवल से ज़्यादा नहीं करना है, नहीं तो वो भी क्या करते हैं, प्रदूषण फैलाते हैं। मतलब कि उसके बाद देखिए, अब अगला हमारा हेडिंग हो जाएगा प्रदूषण की समस्या तथा इससे हानियाँ। प्रदूषण से कौन कौन सी समस्या है तथा इससे हमको हानि क्या है। तो देखिए, बढ़ती हुई जनसंख्या और औद्योगिकरण ने विश्व के सम्मुख प्रदूषण की समस्या पैदा कर दी है। यानी कि जनसंख्या बढ़ेगा तो भाई सारे चीज़ें हमको उपयोग में लानी होगी। जब चीज़ों का आवश्यकता पड़ेगा तो औद्योगिकरण बढ़ता है, और औद्योगिकरण जब बढ़ेगा तो प्रदूषण होना ही होना है। कंपनियां चलेंगी, धुआं धुआं निकलेंगे इत्यादि, तो उससे क्या होगा, प्रदूषण की समस्या पैदा हो जाएगी। कारखानों के धुएं से, विषैले कचरे के बहाव से तथा जहरीली गैसों के रिसाव से आज मानव जीवन समस्याग्रस्त हो गया है। इस प्रदूषण से मनुष्य जानलेवा बीमारियों का शिकार हो रहा है। मतलब कि मनुष्य पर क्या, क्या है, जानलेवा टाइप की अनेक बीमारियां जो है अटैक करती है, ठीक है, प्रभावित होता है मनुष्य। कोई अपंग, अपंग मतलब कि विकलांगता, कोई अपंग होता है तो कोई बहरा। विविध प्रकार की शारीरिक विकृतियाँ, विकृतियाँ मतलब कि शरीर में होने वाले अनेक प्रकार की व्याधियाँ एवं सभी रोगों का मूल कारण विषैला वातावरण ही है। यदि वातावरण शुद्ध रहता तो बीमारियां जो फैल रही है वो क्या होती, कम होती, लोग कम बीमार पड़ते, ठीक है। आपका अगला हेडिंग लिखा लिखेंगे समस्या का समाधान। यदि आप किसी प्रकार की जो है समस्या दिखा रहे हैं तो उसके समाधान के बारे में भी क्या करना है, हमको लिखना है, बताना है कि कैसे उसका समाधान होगा। तो देखिए, वातावरण को प्रदूषण से बचाने के लिए वृक्षारोपण सर्वश्रेष्ठ साधन है। यानी कि जितना हम वृक्ष बोएंगे उतने ही जो वातावरण है प्रदूषित होने से बचेगा। दूसरी ओर वृक्षों की कटाई पर भी रोक लगानी चाहिए। जैसे वृक्ष अधिक मात्रा में काटे जा रहे हैं आवश्यकता से अधिक, तो इस पर भी क्या होना चाहिए, रोक लगना चाहिए। कारखानों और मशीनें लगाने की अनुमति उन्हीं लोगों को दी जानी चाहिए जो औद्योगिक कचरे एवं मशीनों के धुएं को बाहर निकालने की समुचित व्यवस्था कर सके, ठीक है। जिसके पास व्यवस्था यदि नहीं हो तो उसे उद्योग धंधा पर क्या करना चाहिए, सरकार को नहीं उसको देना चाहिए, मतलब कि रोक लगाना चाहिए। जल प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए औद्योगिक स्थानों में भी ऐसी व्यवस्था की जानी चाहिए कि व्यर्थ बाहर को व्यर्थ पदार्थ को बाहर निकाला जाए तथा इसको जल स्रोतों में मिलाने मिलने न दिया जाए। जो जल में अनेक प्रकार के देखते हैं कि जो नाले हैं, मतलब कचरे से होते हुए अनेक प्रकार के कचरे नालों के माध्यम से क्या हो जाते हैं, जल में मिल जाते हैं, उससे जल की जल प्रदूषित होता है और अनेक प्रकार की समस्या उत्पन्न होती है। लास्ट हमारा हेडिंग यही रहता है उपसंहार। उपसंहार में क्या लिखेंगे कि उपसंहार में ये लिखना है कि जो जो भी हमने मतलब कि निबंध लिखा उसका मतलब कि निचोड़ क्या है। तो प्रसन्नता की बात बात है कि भारत सरकार प्रदूषण की समस्या के प्रति जागरूक हैं। मतलब कि क्या, मतलब कि जो ये प्रदूषण की समस्या है उसके बारे में भारत सरकार क्या है, तो बहुत ही जागरूक है। उसने सन उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में जल प्रदूषण निवारण अधिनियम लागू किया था। न्यायालय द्वारा प्रदूषण फैलाने वाले उद्योगों को महानगरों से बाहर ले जाने के आदेश दिए गए हैं। मतलब कि जो भी है, जो अगर जो इस प्रकार का उद्योग या धंधा आप कर रहे हैं जिससे बहुत ज़्यादा प्रदूषण फैल रहा है, तो आप उसे महानगरों या घनी वस्तुओं से बस्तियों से दूर ले जाकर ही इस प्रकार के उद्योग को क्या करें, विकसित करें। वृक्षारोपण एवं उपरोक्त बातों का पालन करके हम प्रदूषण की दुष्परिणामों दुष्परिणामों का मतलब होता है कि बुरा प्रभावों से बच सकेंगे और आने वाली पीढ़ी को भी इसकी काली छाया से बचाने में समर्थ हो सकेंगे। तो यहाँ लिख देंगे तो लिख देंगे तो एग्जामिनर क्या हो जाएगा, हमको फुल मार्क देगा। कम से कम आप हर निबंध लिखते समय कम से कम चार पांच हेडिंग को हाईलाइट जरूर कर कर ही लिखेंगे, तभी जा कर के निबंध आपका अच्छा माना जाएगा। जैसे कि देखिए मैं आपको फिर से दिखा दे रहा हूँ। हाँ, अगर जो ये हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप लोग लाइक नहीं करते, बहुत मेहनत से हम लोग लिखते हैं लेकिन आप लोग लाइक ही नहीं करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और थोड़ा दोस्तों में भी इसको शेयर कर दीजिए ताकि हमारा मोटिवेशनल बना रहे और हम अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लाते रहें। Thank you.